नमस्ते friends, welcome to advance Kala. आप सब कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे और घर पे होंगे। देखिए दोस्तों, आज हम ओल्ड पेटीकोट का reuse करने वाले हैं। तो सबसे पहले ऊपर की ओर से इसे हमें कट कर लेना है। अब देखिए यहाँ से हम कट कर लेंगे, इसे अलग कर लेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, इसे ऐसे फोल्ड कर लेना है और इसकी जो सलवटें हैं वो हम निकाल लेंगे और बहुत ही यूज़फुल ब्यूटीफुल सा चीज़ बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे सेवन इंचज़ पे फोल्ड करने, ट्वेंटी सेवन इंचज़ पे मार्क कर लूँगी इस तरीके से और हम इसे यहाँ से कट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने नीचे की ओर से कट कर लिया है। अब हमें नीचे से ऐसे फोल्ड करके stitch करना है पूरे नीचे के राउंड में हमें। देखिए यहाँ पे हमने फोल्ड कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब हमें लेनी है साड़ी। ये मेरी साड़ी है जो बची हुई है और ओल्ड है, इसका हम यूज़ करेंगे यहाँ पे। तो इसे हमें क्या करना है, देखिए यहाँ पे ये जो साड़ी है उसे मैं डबल फोल्ड कर लूँगी। देखिए यहाँ पे इस तरीके से मैंने साड़ी को डबल फोल्ड किया है और मैंने बहुत थोड़ी बहुत साड़ी को मैं दूसरी जगह पे भी यूज़ किया। इसके ऊपर मैंने ये जो पेटीकोट है उसे रखा है और उसी के नाप से हमें साड़ी कट कर लेनी है और मार्जिन का थोड़ा जगह रखनी है। नीचे की ओर मैंने टू फिंगर जितना रखा है, ऊपर हमें पूरा नाप लेना है और साइड में भी हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए दो पार्ट हमने ऐसे साड़ी की कट कर लिए। अब दोनों साइड हम stitch करके इसे जोड़ लेंगे। जोड़ने के बाद हम नीचे की ओर से ऐसे फोल्ड करके पूरे सर्कल को सिलाई कर लेंगे, इसको फोल्ड कर लेंगे। देखिए यहाँ पे ऐसे मैंने फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद देखिए इसे हम सीधा कर लेंगे और जो अस्तर है, पेटीकोट है, उसे अंदर की ओर ले लेंगे और इसे दोनों को जोड़ लेंगे, अस्तर और साड़ी को। आप देख सकते हैं मैंने जोड़ लिया है। अब हमें ये जो नीचे का पार्ट है उसी के नाप से एक बॉर्डर कट करना है और मार्जिन का थोड़ा एक्स्ट्रा कट करना है। और इसका नाप यहाँ से फोर इंचेस है और यहाँ से हमने डबल फोल्ड किया है ट्वेंटी वन इंचेस से, मतलब फोर्टी टू इंचेस। अब इसे सिलाई करके जोड़ लेना है। अब बारी है इलास्टिक की। तो इलास्टिक हमें, मैं अपनी बेबी के नाप का ले रही हूँ, उससे वन इंचेस कट कर रही हूँ और ये ट्वेंटी टू इंचेस की है जिसे जोड़ के हमने ऐसे सर्कल बनाया। अब ये जो बॉर्डर है उसके अंदर ऐसे इलास्टिक को सेंटर में रखना है और उसी के पास से हमें इलास्टिक को खींचते हुए सिलाई कर लेनी है और सेंटर में भी आप सिलाई कर ले ताकि इलास्टिक फोल्ड ना हो। अब ये नीचे का पार्ट है उसे ऐसे सर्कल के अंदर डालिए और दोनों पार्ट को पकड़ते हुए पूरे में सिलाई कर ले।
तो यहाँ पे हमारा ब्यूटीफुल सा लहंगा रेडी हो गया है। प्रिटी सा बहुत ही आसान से झटपट से रेडी हो गया है। और अगर आपके पास अस्तर अवेलेबल नहीं है तो आप इसी तरीके से पेटीकोट का यूज़ कर सकती हैं और इसका अस्तर बहुत ही सॉफ्ट आता है। अब हमें साड़ी का पार्ट लेना है और पेटीकोट का पार्ट लेना है, ऐसे दो पार्ट लेने। इसका नाप है यहाँ पे सिक्सटीन बाय नाइन इंचेस। अब क्या करना है, हमें इसे दोनों पार्ट को सिलाई करके ऊपर की ओर जोड़ना है और साड़ी का पार्ट उल्टा रखना है। तो देखिए यहाँ पे हमने ऐसे जोड़ लिया है। अब इसे ऐसे पलट लेंगे और फिर देखिए इसके ऊपर प्रेस्टीज करके जोड़ लेंगे दोनों पार्ट को। तो यहाँ पे हमने दोनों पार्ट जोड़ लिए हैं। अब हम लेंगे इलास्टिक। अगर आपको इलास्टिक नहीं लेनी है तो वैसे भी ले सकते हैं। ट्वेल्व इंचज़ की हमने फोर इलास्टिक ली है और देखिए ऐसे नीचे की ओर वन इंचज़ मार्क छोड़ना है और ऊपर की ओर भी हमें वन इंचज़ जगह छोड़नी है और फिर हमें इलास्टिक को इस तरीके से अटैच करना है खींचते हुए। तो दोनों पार्ट हमारे रेडी हो गए। अब हमें लेनी है दो strip nine by two inches की। इसे हमें ऐसे फोल्ड करना है। देखिए एक बार, दो बार और तीन बार और फिर सिलाई करके जोड़ लेना है। तो यहाँ पे हमारी दो स्ट्रिप रेडी हो गई है। अब इसे सेंटर में से मार्क कर लीजिए, ये जो पार्ट है उसे, और फिर जो मार्क है उसके साइड में टू इंचेस पे मार्क कर लीजिए। देखिए ऐसे, और दूसरी साइड भी हम टू इंचेस पे मार्क कर लेंगे। अब दूसरा जो पार्ट है वो भी उसी नाप से हमें मार्क कर लेना है। देखिए इस तरीके से आप मार्क कर सकती हैं। मार्क करने के बाद हम स्ट्रिप को इसके ऊपर ऐसे रखेंगे, जहाँ पे हमने टू इंचेस पे मार्क किया है वहाँ पे दोनों स्ट्रिप को अटैच कर लेना है दोनों साइड। यहाँ पे हमने स्ट्रिप को अटैच कर लिया है, इसे ऐसे फोल्ड करना है और साइड में सिलाई कर लेनी है। तो ये देखिए यहाँ पे हमने सिलाई कर ली, इसे हमें सीधा कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा रेडी हो गया है घाघरा चोली, लहंगा और ब्लाउज। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।